नमस्ते दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सभी लोग हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। हम सभी अपने घर में बहुत सारे काम करते हैं, उन कामों को करने में बहुत ज़्यादा समय लगता है। तो आज मैं आपके साथ ऐसे छोटे छोटे यूज़फुल से टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने वाली हूँ, जिनको फॉलो करके आप अपने समय की तो बचत करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ आपके पैसे की भी बचत होगी। इन टिप्स को फॉलो करके आप अपने घर में भी बहुत सारे काम एक्स्ट्रा कर सकते हैं। टिप्स अगर ज़रा सी भी यूज़फुल लगती है तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं आज की यूजफुल से टिप्स। आज की हमारी फर्स्ट टिप होने वाली है इस तरीके के रबड़ बैंड्स को लेकर। हम हम सभी के घर में इस तरीके के रबड़ बैंड्स मिल ही जाएँगे, या तो हम इन्हें खरीद कर लाते हैं या जब हम बाहर से कोई खाना वगैरह मंगाते हैं तो उसके साथ भी आते हैं, तो मैं उनको भी इकट्ठा कर लेती हूँ, मिठाई के डब्बे में जो आते हैं उनको भी रख लेती हूँ। तो इनके बहुत सारे यूज़ हैं, हम अपने बालों में भी लगाते हैं, पैसों की गड्डी में भी लगाते हैं, या फिर ग्रोसरी का कोई एक्स्ट्रा सामान होता है उसको भी हम पैक कर कर इससे रख देते हैं, या किसी को हमें कुछ देना है तो उसको भी हम इससे पैक कर देते हैं। तो इसके बहुत सारे यूज़ हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर भी नहीं कर सकती हूँ। तो आपको क्या करना है, किस तरीके से इसको रखना है, आपको क्या करना है, कोई भी इस तरीके का छोटा कंटेनर लेना है, उसके अंदर ये सारे रबड़ बैंड्स को भर देना है। अब इस रबड़ बैंड, क्योंकि ये रबड़ बैंड क्या है, बहुत जल्दी से ख़राब हो जाते हैं, मतलब एक दूसरे से चिपक जाते हैं, उसके बाद इनको जब हम खींचते हैं ना तो ये बहुत जल्दी से टूट जाते हैं। तो आपको क्या करना है, ये रबड़ बैंड्स को आपको फ्रिज के अंदर रख देना है। तो एक टिप ये वाला करना है, अगर आप फ्रिज के अंदर स्पेस है, काफ़ी सारी जगह है, तो आप ये वाली चीज़ें कर सकते हैं। नहीं है तो आप क्या करें, जो भी आपके रबड़ बैंड्स हैं उनमें थोड़ा सा पाउडर एक्सपायर हो गए वो भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर नहीं भी हुआ है, अच्छा पाउडर है तो भी आप थोड़ा सा डाल दें, मीन्स आधा चम्मच से भी कम आपको डालना है। अच्छे से इसके अंदर डाल देना है, अच्छे से इन सारी रबर बैंड को मिक्स करना है, तो ये आपके लंबे टाइम तक सही रहेंगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। ये छोटे-छोटे आइडियाज़ ना हमारी बहुत सारी पैसों की बचत कर देते हैं, क्योंकि होता क्या है, जब ये रबर बैंड्स ख़राब हो जाते हैं तो हम फेंक देते हैं, फिर हमें नए लाने पड़ते हैं। तो आप इन ट्रिक्स को फॉलो करके अपने पैसे बचा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये छोटे-छोटे आइडियाज़ आपको ज़रूर से पसंद आएंगे। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप के लिए हमें चाहिए एक बाउल। यहाँ पर आप स्टील का, प्लास्टिक का जो भी आपके पास बाउल है वो ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है कांच का, तो इसके अंदर आपको डाल देना है पानी। पानी यहाँ पर आपको नॉर्मल लेना है, कुछ भी इसमें ऐड नहीं करना है। तो यहाँ देखिए हमने पानी ले लिया है, गर्म नहीं लिया है, नॉर्मल पानी। उसके बाद हम इसमें सिर्फ विनेगर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको विनेगर डाल देना है, लगभग दो से तीन चम्मच। विनेगर डालने के बाद इसको अच्छे से आपको मिक्स कर देना है। तो यहाँ देखिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। अब इसका क्या यूज़ है, बहुत ही अच्छा सा यूज़ है जो कि आप देखेंगे तो चौंक जाएंगे। आपको क्या करना है, जितने भी आपके कांच के ग्लासेस हैं, जब कांच के ग्लासेस का या फिर कांच के जो क्रॉकरी होती है उसका यूज़ करते हैं तो धीरे धीरे ना उनकी शाइन खत्म हो जाती है और वो अजीब से लगने लगते हैं। तो आपको क्या करना है, जब भी आपको लगे कि आपके कांच के बर्तनों की शाइन खत्म हो रही है तो इसी तरीके से पानी लेना है, किसी भी टब में थोड़ा सा विनेगर डालना है और अच्छे से इसमें चारों तरफ़ से घुमा देना मीन्स पूरी तरीके से आपके ग्लास डिप होने चाहिए। तो यहाँ पर पूरी तरीके से डिप नहीं हो रहे तो मैं इस तरीके से राउंड राउंड करके इनको घुमा दूँगी। इससे क्या होगा, आपके जो क्रॉकरी है कांच की, उसमें बहुत ही अच्छी सी शाइन आ जाती है, एकदम नई जैसे हो जाती है। तो यहाँ देखिए अभी ये कांच का ग्लास किस तरीके से था, अभी देखिए कितनी अच्छी सी शाइन आ गई है। इसमें हमें ना कोई डिटर्जेंट वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं करना, सिर्फ़ नॉर्मल सी बस यही टिप फॉलो करनी, क्योंकि रखे रखे भी जो हमारे कांच की क्रॉकरी या कांच के बर्तन होते हैं, बहुत जल्दी से पुराने जैसे हो जाते हैं, डस्ट जम जाती है या फिर उनमें स्क्रैचेज आ जाते हैं। तो यहाँ देखिए दोनों ग्लासों को आप देख लीजिए कितना ज़्यादा फ़र्क लग रहा है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, क्योंकि विनेगर हमने डाला है तो थोड़ी सी जो विनेगर की महक है वो बर्तन में आ जाती है। तो यहाँ पर उसके बाद आपको बस नॉर्मल पानी से इनको वॉश कर देना है, उसके बाद आप इसको रख दें। तो यहाँ पर ये छोटे छोटे आइडियाज़ आपके घर के बहुत सारे कामों में हेल्प कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये आइडिया आपको ज़रूर से पसंद आया होगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। तो सबसे पहले आपको लेना है कैस्ट्रॉल। तो कैस्ट्रॉल का यूज़ हर घर में किया जाता है, सभी के घर में कैस्ट्रॉल मिल ही जाता है, जिसमें कि हम रोटी वगैरह रखते हैं, जिससे कि खाना गर्म रहता है। तो बस आपको वही कैस्ट्रॉल लेने हैं, छोटा बड़ा कोई सा भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने कैस्ट्रॉल ले लिया। अब आपको क्या करना है, इसमें डालना है आपको गर्म पानी। तो यहाँ पर अच्छे से गर्म पानी कर लें केटल में। केटल में बहुत जल्दी से पानी गर्म हो जाता है, या फिर आप गैस पर भी गर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पानी हमने गर्म कर लिया। अब यहाँ पर देखिए आपको चावल, जो जब हम चावल बनाते हैं तो होता क्या है कि चावल का हमें अंदाज़ा नहीं रहता, कभी कम कभी ज़्यादा बन ही जाते हैं। तो जब भी ज़्यादा चावल बन जाते हैं तो आपको ये वाला टिप फॉलो करना है। आपको क्या करना है, जब भी बहुत ज़्यादा चावल बन जाते हैं उसको फ्रिज में रख देते हैं, फिर उसको जब हम वापस खाते हैं तो उसको वो वाला टेस्ट नहीं आता। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो भी बचे हुए चावल आपके फ्रिज में रखें वो लेने हैं और एक एयर टाइट डब्बे में बंद कर कर इस तरीके से कैसरोल के अंदर रख देना है, जिसमें कि हमने गर्म पानी डाला है और इसको अच्छे से हमें बंद कर देना है। बंद करने के बाद अब इसको कम से कम आपको 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है या 5 मिनट के लिए एटलीस्ट आपको छोड़ना ही छोड़ना है। जब आप इस तरीके से छोड़ देंगे तो आप देखेंगे कि आपके चावल एकदम से गर्म हो जाएँगे, एकदम से फ्रेश हो जाएँगे। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप होने भिंडियों को लेकर, भिंडी हमारे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है। मैंने देखा है कि मोस्टली बच्चों को बहुत ज़्यादा भिंडी पसंद होती है और किस किस को भिंडी पसंद है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर से बताएँ। तो आज मैं भिंडी कट करने को लेकर बहुत ही यूज़फुल सी टिप आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। जितना टाइम आप भिंडी कट करने में लगाते हैं उतने टाइम में आपकी भिंडी बनकर भी तैयार हो जाएगी। तो आपको किस तरीके से कट करना है, बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है। मोस्टली लोगों को पता भी होगा, बट जिनको नहीं पता है वो ये वीडियो देखने के बाद समझ जाएँगे। तो हम नॉर्मली इस तरीके से एक या दो भिंडी लेकर कट करते हैं। इसमें ना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, साथ ही हमारा नाइफ भी बहुत ज़्यादा चिपचिपा हो जाता है और हमारे हाथ भी बहुत ज़्यादा गंदे होते हैं, जिसमें कि हमारा बहुत सारा टाइम चला जाता है। बार बार हम नाइफ को क्लीन करते हैं।
हाथ को क्लीन करते हैं, उसके बाद भिंडी को कट करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपके साथ बहुत ही अच्छी सी टिप शेयर करने वाली हूँ। तो ये है पर्स, इसका यूज़ मैं आपके आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक इसको रख देते हैं साइड में, क्योंकि मैं खाना बनाने ही जा रही थी तो सोचा आपके साथ ये टिप शेयर कर दूँ। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, भिंडी ले लेनी है। सबसे पहले आपको देखना है कि भिंडी आपकी ठीक हो, मीन्स कीड़े वाली भिंडी का यूज़ नहीं करना है। मतलब मोस्टली सभी लोग नहीं करते हैं भिंडी, बट कीड़े वाली आती है तो आपको सबसे पहले छांट लेनी है, जो कीड़े वाली हो उसको निकाल कर फेंक देना है। उसके बाद आपको भिंडियों को लेना है, इस तरीके से आपको बंच बना लेना है। पाँच छः का बंच आप इस तरीके से बना लें या जितना आठ दस का भी बना सकते हैं। उसके बाद इस तरीके से भिंडी को रख देना है साइड में। अब यहाँ पर आपको लेना है नींबू का छिलका या फिर नींबू। उसके बाद नाइफ पर इस तरीके से रब कर देना। इससे क्या होगा, जब भी आपकी भिंडी आप कट करेंगे तो भिंडी जो है नाइफ से नहीं चिपकेगी और नाइफ भी चिपचिपा नहीं होगा, साथ ही आपका हाथ भी चिपचिपा नहीं होगा। उसके बाद आपको इस तरीके से पकड़ना है और जो इसके डंठल वाला पार्ट है उसको कट कर देना। उसके बाद भिंडी को इस तरीके से कट कर देना। इससे आपकी भिंडी ना बहुत जल्दी से कट हो जाती है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो इस तरीके से आप बहुत ही जल्दी जल्दी भिंडियों को कट कर सकते हैं। और जब भी आपको लगे कि नाइफ और ज़्यादा चिपचिपा हो रहा है, मतलब चिपचिपा हो ही रहा है, तो आप उसमें हल्का सा नींबू का रस इस तरीके से लगा दें। अगर नींबू का रस नहीं है तो यहाँ पर आप साइट्रिक एसिड ले लें, पानी में हल्का सा घोल लें और उसको बाद नाइफ पर लगाएँगे तो भी वो इस पर नहीं चिपकेगा। इस तरीके से आप इजीली भिंडी कट कर सकते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी इस तरीके से भिंडी कट कर रहे हो तो ध्यान रखें कि कीड़े वाली भिंडी इसके अंदर ना आए, नहीं तो सारी भिंडी ख़राब हो जाएँगी। तो यहाँ पर देखिए भिंडी कितनी जल्दी जल्दी कट हो गई है। तो यहाँ पर फटाफट से मैं भिंडियों को कट कर लेती हूँ। मैंने आपको ये आइडिया बता दिया है, अगर आपको पहले से पता था तो कमेंट करके बताइएगा, अगर नहीं पता था तो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। जिन लोगों को नहीं पता है वो ये वाला टिप फॉलो कर सकते हैं। भिंडी कट करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा और जो भी आपकी प्रॉब्लम हो रही थी भिंडी कट करने में, क्योंकि भिंडी कट करने में बहुत ज़्यादा घिन लगती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा चिपचिपापन हो जाता है, इस टिप के थ्रू आपकी भिंडी ज़रा भी चिपचिपी नहीं होगी, मीन्स कट करने में ज़रा भी आपको घिन नहीं आएगी। तो इसी तरीके से मैं सारी भिंडियों को कट कर लेती हूँ। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। उम्मीद करती हूँ ये टिप भी आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। नेक्स्ट टिप होने वाली है हमारी पर्स को लेकर। जब भी हम ज्वेलर्स के पास से कोई भी सामान लाते हैं, पायजेब हो गई, गोल्ड सिल्वर का कुछ भी सामान हम लाते हैं, तो उसके साथ इस तरीके से ज्वेलर्स मतलब ये पर्स हमें मिलते ही हैं। बहुत सारे पर्स आपके घर में होंगे, जब भी आप ज्वेलर्स के यहाँ से कुछ लाएँगे तो आपको इसका बहुत ही अच्छे से यूज़ करना है। आपको क्या करना है, पर्स लेना है और साथ ही लेना है आपको डबल साइडेड टेप। तो यहाँ पर देखिए डबल साइडेड टेप ले लिया। अब इस डबल साइडेड टेप को आपको इस तरीके से बैक साइड में लगा देना है। तो यहाँ देखिए मैं इस तरीके से यहाँ पर लगा देती हूँ। अगर आपके पास डबल साइडेड टेप नहीं है तो यहाँ पर आप एक साइड की तरफ ना कैंची से एक होल कर सकते हैं, जिससे कि आप इसको हैंग कर पाएँ। अब इसको हम अपनी किचन की, या तो इसको हमें मेनली किचन पर लगाना है या फिर अपने ड्रेसिंग एरिया में, तो यहाँ पर किचन की वॉल पर लगा देना है। अब इसका यूज़ क्या करना है और क्या यूज़ करना है चलिए देख लेते हैं। जो भी हमारी रिंग्स वगैरह होती हैं हम हाथ में पहने ही रहते हैं और जब हमें आटा वगैरह लगाना होता है तो हम ये रिंग्स निकाल कर कहीं भी रख देते हैं, जिससे हमारी रिंग्स मिक्स प्लेस हो जाती हैं, कभी कभार खो भी जाती हैं, जल्दबाजी में हम कूड़े में इसको डाल देते हैं, जिससे कि हमारा बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है। तो अब आपसे अगर ये पर्स आपके सामने दिखेगा तो आपको याद रहेगा कि आपको रिंग्स जब भी निकालनी है तो इस वॉलेट के अंदर डालनी है। कभी आप भूल भी जाते हो तो भी कोई वो नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि आपने कहाँ डालनी है। जब भी आपको ज़रूरत हो तो इसमें से निकाल कर आपको वापस से पहन लेती हूँ। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। छोटी छोटी टिप्स फॉलो करके हम अपने कामों को तो आसान बनाते ही हैं, साथ ही साथ हमारे समय और पैसे की भी बचत होती है। अगर आपको टिप्स ज़रा सी भी यूज़फुल लगती हो तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care and Radhe Radhe.